नमस्कार दोस्तों, आरोग्य में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा भाटिया। दोस्तों, रोग चाहे छोटा हो या बड़ा, मानव शरीर के लिए हमेशा नुकसानदायक ही होता है। फर्क बस इतना है कि छोटे रोगों में विनाश की प्रक्रिया धीरे धीरे चलती है और बड़े रोगों में ये कार्य आंधी तूफान की तरह होता है। और एक बार फिर यहाँ वही बात सामने आ जाती है कि यदि रोग की समय रहते समुचित रोकथाम ना हुई हो, असहाय पीड़ा को सहता हुआ रोगी तेजी से दौड़ता हुआ काल के मुख में प्रवेश कर जाता है। दोस्तों, हमारे प्रोग्राम का ध्येय है आपको हर हाल में स्वस्थ और निरोगी रखना। तो चलिए बिना देर किए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और स्वागत करते हैं Haridwar कनखल के जाने माने Valid Deepak Kumar जी का। वैद्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आरोग्य में।
नमस्कार
आइए देखते हैं आज कौन से आपके पेशेंट हमारे साथ हैं।
जी।
मैं केशव दत्त ठंडकपुर से। मेरे बहुत पहले मेरे कमर में चोट लगी थी, जिसको मैंने हल्के फुल्के से लिया, तो बाद में वो बढ़ते बढ़ते रोग ज़्यादा बढ़ गया, जिससे मुझे ऑपरेशन तक करना पड़ा। ऑपरेशन करने के बाद भी मेरे शरीर में इतनी शक्ति नहीं मिली, जिस कारण से मेरे हाथ में सुन्नपन, गालों में सुन्नपन, पैरों में सुन्नपन आने लगा। तो मैं धीरे धीरे मेरे को पता चला Valid Deepak Kumar जी के बारे में, तो मैं Haridwar Adarsh Ayurveda के पास गया, तो उन्होंने मेरे को ये दवाइयाँ दी, जिससे अब मैं काफ़ी महसूस कर रहा हूँ कि मैं सही हो सकता हूँ और 15 से 20 परसेंट अभी मैं सही भी हूँ। मैं उनका धन्यवाद करता हूँ और आने वाले समय में मैं इसी तरह अच्छा होता जाऊँ, तो मैं उनके लिए सदा उनके आभार व्यक्त करूँगा।
धड़कपुर से केशव दत्त जी, इनकी कमर में बहुत दर्द रहता था और ऑपरेशन भी करा चुके थे, उसके बाद भी इन्हें सुनपन सा रहता था, तो ऐसा क्यों था और क्या Treatment आपने इनको दिया?
ऋचा जी, ऑपरेशन बहुत कुछ है, सब कुछ नहीं है। और मेरे पास अक्सर ऐसे बहुत पेशेंट आए जिन्होंने ऑपरेशन करवाया, लेकिन फिर भी ऑपरेशन से उनको समुचित लाभ नहीं मिला। और न्यूरो एक ऐसी ब्रांच है जो कि बहुत ही महीन है।
और कभी-कभी इसको ऑपरेशन में लाभ मिल जाता है, लेकिन अक्सर मेरे पास ऐसे बहुत पेशेंट थे जिनको ऑपरेशन से लाभ ना मिलने के बजाय हानि ज़्यादा हुई। और इस तरह के पेशेंट के लिए मैं इतना कहूँगा, वात पित्त कफ कोप से रस दूषित हो जाए, सम्यक पान न अन्य का देह शून्य हो जाए, आलस भारी पन बढ़े, अरुचि प्यास अधिकाए, होता शोथ अपार में जवर रहता है प्राय। भारीपन शरीर में बढ़े, अरुचि खाने पीने की इच्छा न करना, प्यास अधिक लगना, शरीर में सूजन आना, और अक्सर इस तरह के मरीज को शरीर में टूटन बहुत ज़्यादा रहती है। और जब कुछ काम नहीं करता तो मैं Ayurveda में ऐसी बहुत सी दवाइयाँ हैं, उनमें से कुछ जिनको ये हम, हम नियम पूर्वक, विधि पूर्वक, संयम पूर्वक अगर सेवन करें तो निश्चित रूप से लाभ मिलता है। उनमें से एक दवा है शिलाजीत। Ayurveda में मैं, मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं, मेरा ये सोचना है कि जैसे दूध, दूध से दही, दही से मट्ठा, मट्ठे से मक्खन और मक्खन से घी, घी दूध का सार है, इसी प्रकार शिलाजीत भी Ayurveda का सार है। ऐसी कोई बीमारी नहीं है जो इसके नियम पूर्वक सेवन से ठीक ना होती हो। मैंने इनको शिलाजीत वटी, जिसके अंदर शिलाजीत के साथ साथ गुग्गुल और अन्य दवाइयां हैं, साथ में मनोहर बूंद रामफल वटी और तीसरा दशमूल घन वटी, इनका प्रयोग मैंने इनको नियमित रूप से कराया। मनोहर बूंद रामफल वटी, यह औषध गुड़ खान, गुणों से भरपूर है। रासना सप्तक क्वाथ से वैद्यों का आख्यान। मैंने इनको रामफल वटी, मनोहर बूंद रामफल, शिलाजीत वटी और दशमूल घन, ये तीनों दवा रासना सप्तक क्वाथ के साथ सेवन कराई। साथ में Ayurveda की एक बहुत ही अच्छी, प्रसिद्ध और अचूक दवा है वृहतवा चिंतामणि। ये स्वर्ण योग है और इसके सेवन से नसों में बहुत अच्छी ताकत आती है। जहाँ शरीर में सुन्नपन रहता हो या अर्थराइटिस बहुत ज़्यादा बड़ी अवस्था में हो, कुछ बीमार ऐसे हैं जैसे कि एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस, जिसका एलोपैथिक में कोई बहुत रिलायबल सॉल्यूशन नहीं है, जिनका H L A beta twenty seven positive है, उन लोगों को मैंने ये और दूसरा रस राज रस, इनका प्रयोग कराया।
इन दवाओं के सेवन से उनको बहुत लाभ मिला और ऐसे बहुत पेशेंट हैं जिनको इन दवा के सेवन से निरोग तो हुए ही और साथ में बहुत अच्छा स्वस्थ भी है और इन दवाओं का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। वर्धवा चिंतामणि के साथ समीर पन्नग रस, एकांगवीर और प्रवाल पिष्टी, इन चारों को मिलाकर के मैंने इनको सेवन कराई। साथ में दशमूल घन, शिलाजीत वटी और रामफल वटी रासना सप्तक क्वाथ के साथ सेवन करने से इनके शरीर का सुनपन दूर हुआ, नसों में जान आई, जो चलने फिरने में इनको अशक्ति थी वह धीरे धीरे ठीक हुई और भगवान के आशीर्वाद से अब ये बिल्कुल स्वस्थ हैं।
शुक्रिया वैद्य जी हमारे साथ शेयर करने के लिए। हमारे कॉलर भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए उनसे बात करते हैं।
जी।
हेलो जी, कौन बोल रहे हैं?
हेलो। हाँ जी मैम, करण बोल रहा हूँ। करण पंजाब
तरुण बोल रहे हैं, कहाँ से?
पंजाब से।
बहुत बहुत स्वागत है। क्या पूछना चाहते हैं वैद्य जी से?
आंखों की रोशनी के लिए हमने हम ये जानना चाहते हैं।
जी।
मैं आपको बताता हूँ भाई साहब, वैसे आप इसको You Tube पर देख सकते हैं, लेकिन आप कह रहे हैं मैं आपको बताता हूँ।
कमज़ोर है आंखों की रोशनी और।
आप आमलकी रसायन 100 ग्राम, 100 ग्राम के अंदर 10 ग्राम मुक्ता शुक्ति और 20 ग्राम सप्तामृत लोह, ये किसी अच्छी फार्मेसी की लेना। और ज़्यादा दिक्कत है तो 2 ग्राम रजत यानी कि चांदी की भस्म और 1 ग्राम रस राज रस, इन पांचों को मिला लें और 1 चम्मच छोटे वाली टीस्पून, इसमें 1 चम्मच शहद और आधी चम्मच महात्रिफला घृत, तीनों को मिलाकर ऊपर गर्म दूध का सेवन करें। मैं आपसे कहूँगा कि थोड़े समय में आपको आंखों की रोशनी में बहुत लाभ मिलेगा। दूसरा, यदि आपके पास गुलाब जल उपलब्ध हो, गुलाब जल में गुलाब जल ही होना चाहिए, सेंटेड ना हो, क्योंकि बहुत सी फार्मेसी इसको बेचती हैं, नीचे लिखा भी होता है नॉट फॉर एक्सटर्नल यूज़, वो एसेंस उसके अंदर होता है। तो आप गुलाब जल अच्छी फार्मेसी से ले लें, दो दो तीन तीन बूंद अपनी दोनों आँख के अंदर डालें, या ज्योतिवर्धक सुरमा, हम अप, अपनी फार्मेसी में एक सुरमा बनाते हैं सुरमा, आप ज्योतिवर्धक सुरमा दिन में एक बार कभी भी आंखों में प्रयोग करें, आपकी रोशनी में आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। इसी के साथ एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए बात करते हैं।
जी।
हेलो
हेलो मैडम जी नमस्ते।
जी, कौन बोल रहे हैं? जी,
भगवान प्रणाम।
कौन बोल रहे हैं?
हाँ जी। मैं उड़ीसा से जगन्नाथ साहू बोल रहा हूँ।
जी।
जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या पूछना चाहते हैं आप?
मैं अपेंडिक्स के बारे में पूछना चाहता हूँ।
अपेंडिक्स कब से है आपको?
मेरे नहीं मेरे बहन का है अपेंडिक्स।
उनके पेट में दर्द अक्सर रहता है या कभी कभी?
हाँ। नहीं अक्सर रहता है।
ठीक।
ज़्यादा समय कंटिन्यू टिक कर रखता है।
उनकी उम्र कितनी है?
सत्रह साल है।
ठीक। और पेट साफ रहता है या नहीं?
नहीं रहता है।
ठीक। आप एक काम करें, किसी अच्छी फार्मेसी का 100 ग्राम अविपत्तिकर चूर्ण और इसमें 10 ग्राम प्रवाल पंचामृत रस और 20 ग्राम सूल बजरणी, इन तीनों को मिला लें। दिन में दो बार एक एक चम्मच पानी के साथ सेवन कराएं। दूसरा, लीला विलास रस किसी अच्छी फार्मेसी का लेना, क्योंकि इसके अंदर ताम्र भस्म डलती है। ताम्र भस्म यदि कच्ची हो तो वह नुकसान करती है और यदि बिल्कुल सही बनी है तो अमृत तुल्य काम करती है। दो गोली लीला विलास रस और दो गोली चित्रकादिवटी और साथ में दो गोली ताम्रकल्पम रसेंद्र सार संग्रह की है, इसके अंदर भी ताम्र भस्म डलती है। आप किसी अच्छी फार्मेसी की लेकर तीनों की दो दो गोली दिन में दो बार भोजन के बाद इनको सेवन कराएं। मैं उम्मीद करूंगा इनके दर्द में बहुत शांति मिलेगी। यदि अपेंडिक्स काफ़ी बड़ा है तो आप उसकी रिपोर्ट मेरे को व्हाट्सएप करें। अगर काफ़ी बढ़ रहा हो तो उसमें ऑपरेशन ही एक, एकमात्र उपाय है, और यदि थोड़ा ही बढ़ रहा है तो इस प्रयोग से निश्चित रूप से लाभ मिलेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। और दोस्तों, अगर आपका भी ऐसा कोई सवाल है जो आपको परेशान किए हुए है, किसी भी बीमारी से जुड़ा हुआ, तो इन नंबर्स पे कॉल कीजिए जो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। आप हमें अपने सवाल ईमेल और व्हाट्सएप के ज़रिए भी भेज सकते हैं। हमारे यूट्यूब पर सारे एपिसोड्स अवेलेबल हैं। अगर कोई भी एपिसोड आपने मिस कर दिया है तो आप ज़रूर देखिएगा। इसी के साथ एक ख़ास बात, आप वैद्य जी का Facebook page Adarsh Ayurvedic pharmacy join कर सकते हैं, जहां पर डेली आपको एक ऐसी टिप दी जाएगी जिससे आप रहेंगे स्वस्थ और बिल्कुल मस्त। इसी के साथ एक सवाल मैं आपसे करना चाहती हूँ। बच्चे जब छोटे होते हैं और तोतलेपन में बोलते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है और उसका जो तुतलाना है वो नहीं रुक पाता है या हकलाना नहीं रुक पाता है, तो उस टाइम कहीं ना कहीं पेरेंट्स की चिंता बढ़ जाती है। तो इसके लिए आपके पास क्या उपाय है?
ऋचा जी, बड़ा अच्छा प्रश्न किया आपने। हकलाना और तुतलाना कभी-कभी जब बच्चे बड़े हो जाते हैं उनके अंदर इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स पैदा करता है। इसके लिए मैं एक छोटा सा प्रयोग बताऊंगा। मार्केट से किसी पंसारी से बहुत अच्छी ताज़ी अवस्था में हो, पुराना या सड़ा गला ना हो, बच ले लें। 100 ग्राम बच काफ़ी है। 100 ग्राम बच हल्का दरदरा करके रख लें और उसको मट्ठे में भिगो लें।
तीन दिन तक उसका मट्ठा बदलते रहें रोज। अगले दिन दूसरा मट्ठा, तीसरे दिन तीसरी बार मट्ठा डाल करके उसको रखें। चौथे दिन उसको धोकर सुखाकर कूटकर उसका चूर्ण कर लें। 250 मिलीग्राम बच का चूर्ण और 250 मिलीग्राम ही त्रिकटु चूर्ण। त्रिकटु में तीन चीज़ें होती हैं, सौंठ, काली मिर्च और पीपली। और 250 मिलीग्राम प्रवाल पिष्टी। और इसमें यदि मिला लेंगे ब्राह्मी वटी दो गोली, बच्चा बड़ा है तो दो गोली, छोटा है तो एक गोली। इन चारों को मिला करके सुबह शाम शहद के साथ सेवन कराएँ तो निश्चित रूप से हकलाने में और तुतलाने में लाभ मिलेगा। और मैंने एक जगह पढ़ा था कि यदि किसी को अपने बच्चे की जवान में सरस्वती का वास कराना हो तो प्रतिदिन जो बच का प्रयोग मैंने बताया, बच को शहद के साथ मिलाकर जीभ के चारों ओर लगा लें और बच्चे को कहें इसको चूसता रहे। यदि वो प्रतिदिन कम से कम दो तीन साल इसको प्रयोग में ले तो उसकी जवान में सरस्वती का वास होगा, उसकी आवाज़ बड़ी सुरीली होगी और कोई इसका नुकसान नहीं है। बच यदि ज़्यादा मात्रा में अगर कोई ले, आधी से एक ग्राम, किसी किसी को वमन की इच्छा होती है, वमन हो भी जाता है, इसलिए कोशिश करें कि चौथाई ग्राम से ज़्यादा उसको सेवन ना करें।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। और दोस्तों, अगर आपका भी ऐसा कोई सवाल है जो आपको परेशान किए हुए है, किसी भी बीमारी से जुड़ा हुआ, तो इन नंबर्स पे कॉल कीजिए जो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। आप हमें अपने सवाल ईमेल और व्हाट्सएप के ज़रिए भी भेज सकते हैं। हमारे यूट्यूब पर सारे एपिसोड्स अवेलेबल हैं। अगर कोई भी एपिसोड आपने मिस कर दिया है तो आप ज़रूर देखिएगा। इसी के साथ एक ख़ास बात, आप वैद्य जी का Facebook page Adarsh Ayurvedic pharmacy join कर सकते हैं, जहां पर डेली आपको एक ऐसी टिप दी जाएगी जिससे आप रहेंगे स्वस्थ और बिल्कुल मस्त। फिलहाल वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, आप कहीं जाइएगा नहीं, हम जल्द लौटेंगे।